नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Infinix Hot 10 Play में या फिर Infinix के किसी भी मोबाइल में आप यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक कैसे सेट कर सकते हैं। तो फिंगरप्रिंट लॉक सेट करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये ताला बना हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये रहा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैंने पैटर्न लॉक सेट कर रखा है तो मैं अपना पैटर्न लॉक ड्रॉ कर दूँगी। अगर आपको नहीं पता है पैटर्न लॉक कैसे सेट करना है तो स्क्रीन लॉक या फिर पैटर्न लॉक कैसे सेट करें वाली वीडियो आप जाके देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने इस टाइप का फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। आपको ऐड फिंगरप्रिंट पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे ये आपसे कुछ इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि आपको यहाँ पे ऑयली और मतलब डर्टी और यहाँ पे या फिर गीली उंगली आपको नहीं लगानी है फिंगरप्रिंट पे, अदरवाइज़ यहाँ पे आपका काम नहीं करेगा। और यहाँ पे आपका जो फिंगरप्रिंट रीडर है इसको कपड़े से क्लीन रखना है हमेशा, अगर गंदा वंदा हो गया है तो। और यहाँ पे उसके बाद आप फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं। ये कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे बैक साइड पे कोई सी भी फिंगर आप इस टाइप से ऐड कर लेंगे, जिससे आप फ़ोन चलाते हैं ना वो इजी रहती है फिंगरप्रिंट। तो मैक्सिमम यही वाली फिंगरप्रिंट यूज़ करते हैं काफ़ी लोग। तो आपको इस टाइप से लगा लेना है। सक्सेसफुली ये ऐड हो चुका है। और इस फिंगर को आप यहाँ पे अगर क्विक स्टार्टअप ऐप के लिए यूज़ करना चाहते हैं, यानी कि कोई भी ऐप फिंगरप्रिंट लगाएंगे तो कौन सी एप्लीकेशन खुलनी चाहिए फटाफट से फिंगरप्रिंट लॉक से, तो वो आप यहाँ पे क्विक स्टार्टअप ऐप के लिए लगा सकते हैं। तो इसकी सेटिंग मैं बाद में बताऊंगी, अभी आपको पहले इसको फिनिश पे क्लिक कर देते हैं। अब मैं बता देती हूँ, यहाँ पे आपको ऐड फिंगरप्रिंट पे जब आप क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और दूसरी फिंगरप्रिंट ऐड करेंगे ना यहाँ पे इस टाइप से। अब मैं आपको बताती हूँ क्विक स्टार्टअप ऐप के लिए आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये ऐड हो चुकी है। अब यहाँ पे क्विकली स्टार्टअप ऐप पे आप क्लिक करेंगे तो आप इस वाली फिंगर से आपकी कौन सी एप्लीकेशन खुलनी चाहिए, तो यहाँ पे मैं कैमरा पे क्लिक कर दूँगी और इसके बाद इस पर क्लिक कर दूँगी चेक मार्क पे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ओपन कैमरा के लिए यूज़ हो रहा है। और यहाँ पे आप इसका नेम भी डाल सकते हैं, जैसे कि अगर आपको रीनेम करना है तो मैं यहाँ पे रीनेम कर दूँगी ना, ताकि मेरे को याद रहे ये किस लिए है। तो यहाँ पे आप कर लेंगे, इसको ओके कर देंगे, अलाउ कर देंगे, इसको कट कर देंगे और यहाँ पे ऐप यहाँ पे लिख देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे रीनेम कर दिया है ताकि यहाँ पे मेरे को पता चल जाए कि ये वाली फिंगर मेरी ऐप की है। अगर मुझे कल को डिलीट करना हुआ तो मैं डिलीट कर सकती हूँ। और दूसरी फिंगर भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसको छोड़ देंगे। और यहाँ पे ये आपको ऑन रखना है। ऐप लॉक के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो ऐप लॉक के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर हाइड चीज़ों के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो एक्सेस हाइड के लिए आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इसको। और इसके बाद यहाँ पे आप इसको छोड़ देंगे।
और यहाँ पे आप इस पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अगर इस पे क्लिक करना है तो यहाँ पे क्या होता है कि जब आपकी इनकमिंग कॉल आती है और फिंगरप्रिंट लगा लेते हैं तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट से ही आपकी इनकमिंग कॉल उठ जाती है। और अगर अलार्म बंद करने के लिए आप इसको यूज़ करना चाहते हैं फिंगरप्रिंट को, तो आप इसे यहाँ से ऑन कर सकते हैं। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको बैक कर देना है। और यहाँ पे अब मैं आप दिखा देती हूँ, लॉक खोलने के लिए ये वाली फिंगर इस टाइप से लॉक खुल जाएगा और क्विक स्टार्टअप ऐप के लिए ये वाली फिंगर, तो इसको मैं क्लिक करूँगी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप से ये कैमरा खुल गया। मैंने कुछ छेड़ा नहीं है, कैमरा यहाँ पे इस वाली फिंगर से खुल जाता है आपका, आप देख सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इन दोनों फिंगर का यूज़ कर सकते हैं ऐप फिंगरप्रिंट लॉक के लिए। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।